हेलो एवरीवन, मेरा नाम है राहुल और आज हम डिस्कस करेंगे CLASS 7 के हिस्ट्री का चैप्टर नंबर 6। इस चैप्टर का नाम है towns, traders and craftspersons. तो TOWNS हम इस चैप्टर में देखेंगे कि कैसे छोटे-छोटे इलाके बड़े-बड़े TOWNS बनने लगे, कैसे वो एक कमर्शियल ट्रेड सेंटर होने लगा, लोग वहाँ पे ट्रेड करने लगे और क्राफ्ट्स पर्सन वहाँ पे जो है अपना, अ, क्राफ्ट्स जो है बनाने लगे। मतलब क्राफ्ट्स पर्सन का मतलब होता है वैसे लोग जो मूर्तियाँ बनाते हैं उन्हें क्राफ्ट्स पर्सन कहते हैं। तो कैसे ये लोग, अ, एक मतलब टाउन का ये लोग बनाते हैं कि एक टाउन को अर्बनाइजेशन बनाते हैं, मतलब एक छोटे-मोटे इलाके से, अ, एक अर्बन इलाका बनाते हैं, एक मार्केट एरिया बना देते हैं। तो वही चीज़ें हम इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे। तो देखिए, कोई भी एक ट्रेवलर मिडिवल, अ, पीरियड की अगर हम बात करें, मिडिवल समय की, तो कोई भी ट्रेवलर अगर कहीं पे जाता है तो क्या एक्सपेक्ट करता है कि वो किस तरह का, अ, टाउन है, किस तरह का वो मार्केट है, किस तरह का वहाँ पे, अ, जो है गांव या फिर टाउन बसा हुआ है। या तो वो एक टेंपल टाउन है, यानी कि वहाँ पे काफ़ी सारे मंदिरें हैं इसलिए वो गांव जाना जाता है, लोग वहाँ पे रहते हैं। या फिर वो एक एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर है, यानी कि वहाँ पे, अ, न्याय लिए जाते हैं, काफ़ी रूल रेगुलेशन बनाए जाते हैं, उन सब चीज़ों को के बारे में डिस्कस किया जाता है। या फिर एक कॉमर्शियल टाउन है, यानी कि वहाँ पे, अ, ट्रेड ज़्यादा होता है, वहाँ पे जो है ख़रीद बिक्री ज़्यादा होता है, तो इसलिए कॉमर्शियल टाउन। या फिर वो एक पोर्ट टाउन है। पोर्ट टाउन का मतलब बंदरगाह है, वहाँ पे काफ़ी सारे शिप्स जो हैं आते जाते हैं, तो एक पोर्ट टाउन है। तो कोई भी आदमी मिडिवल पीरियड में, मिडिवल समय में अगर किसी टाउन के बारे में, अ, टाउन जाता था तो पता करने की कोशिश करता था कि वो कोई एक टाउन तो ज़रूर है, या तो टेम्पल टाउन है, या तो एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर है, कमर्शियल टाउन है, या पोर्ट टाउन है। इनके अलावा मतलब ऐसा नहीं है कि आके ऐसे ही लोग बस गए, नहीं, वहाँ पे उस टाउन की एक खासियत होती थी, इसीलिए लोग आकर वहाँ पे बसते थे और काफ़ी सारे लोग होते थे। तो ऐसे भी जगह होते थे जिनमें ये सारी खूबियाँ होती थी, बहुत सारे टाउन ऐसे भी थे जिनमें ये सारी खूबियाँ थी, बहुत सारे फंक्शन होते थे, एडमिनिस्ट्रेटिव, अ, फंक्शन भी होते थे और वहाँ पे टेम्पल टाउन भी थे। तो ऐसे भी काफ़ी सारे, अ, टाउन है और उनमें कमर्शियल ट्रेड भी होता था, कमर्शियल एक्टिविटीज़ भी होता था, क्राफ्ट्स प्रोडक्शन भी होता था, मूर्तियाँ वगैरह बनाई जाती थी। तो ऐसे काफ़ी सारे TOWNS जो है धीरे-धीरे उभरने लगे, इन जगहों पे जो है आबादी बढ़ने लगी। देखिए, ये जो क-, <clears throat> मैप दिखाई दे रहा है ये मिडिवल पीरियड का मैप है। तो ये जो टाउन आप देख रहे हैं, इतने सारे जो टाउन यहाँ पे, अ, पॉइंट किए गए हैं, तो ये सब, अ, धीरे-धीरे उभरने लगे थे उस समय में, धीरे-धीरे जो है बड़े टाउन बनने लगे थे। यहाँ पे लोग, अ, ज़्यादा आबादी में लोग यहाँ पे बसने लगे थे। मतलब ये एक मार्केट एरिया हो गया था, यहाँ पे ट्रेड ज़्यादा होने लगा, यहाँ पे टेम्पल्स बनने लगे, यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर्स बनने लगे, तो इसलिए ये टाउन काफ़ी ज़्यादा उभरने लगे उस समय में। और देखिए ट्रेड के लिए मेजर तीन टाउन है। पहले तो सूरत, सूरत देखिए सूरत अभी भी और उस समय में भी ये ट्रेड का यानी कि बिजनेस का, यानी कि ये सूरत में हीरे, हीरे का काफ़ी अच्छा खासा बिजनेस होता है, हीरे का काफ़ी अच्छा जो है मार्केट है सूरत में। और ये देखिए मसूलीपट्टनम एक है, मसूलीपट्टनम ये पोर्ट एरिया है, यहाँ पे बंदरगाह है, शिप्स आते जाते हैं, तो ट्रेड का इधर उधर आना जाना होता है, सामान का एक जगह से दूसरी जगह ले जाते हैं शिप्स में, बड़े बड़े शिप्स में, तो इसलिए फेमस है। उसी तरह से हम्पी भी जो है ये काफ़ी एक ट्रेड सेंटर है, उस समय में सिटी बन गया। और ये जो भी छोटे छोटे पॉइंट दिख रहे हैं ये सारे ट्रेड सेंटर हैं, या फिर ये मतलब कह सकते हैं कॉमर्शियल टाउन है उस समय में जो धीरे धीरे बढ़ने लगे थे। तो चलिए हम देखते हैं हमारा अगला टॉपिक। हमारा अगला टॉपिक है एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर, यानी कि हम अब एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर्स के बारे में बात करेंगे। देखिए हमने चोला डायनेस्टी के बारे में चैप्टर टू में पढ़ा था, इस क्लास, CLASS 7 के चैप्टर टू में हमने पढ़ा था, नहीं भी पढ़ा है तो आप पढ़ सकते हैं। चोला डायनेस्टी के बारे में दिया गया है चैप्टर टू में। तो इसमें जो है एक तंजावुर सिटी है, तंजावुर सिटी है जो कि चोला डायनेस्टी का कैपिटल था, यानी कि उनके सिटी का कैपिटल का नाम क्या था, तंजावुर। और ये लगभग हज़ार साल पहले की बात हो रही है। तो इस जगह में तंजावुर सिटी में एक पेरेनियल रिवर बहता है, पेरेनियल रिवर बहता है जो जिस रिवर का नाम क्या है, कावेरी, वो कावेरी रिवर है। देखिए पेरेनियल रिवर क्या होता है, पेरेनियल रिवर जो ऐसे होते हैं जिन रिवर में, जिन रिवर में पानी साल भर रहता है, यानी कि पानी कभी सूखता नहीं है उन नदियों में, उन नदियों में कभी पानी नहीं सूखती है, तो उन रिवर को पेरेनियल रिवर कहा जाता है। तो ऐसे ही कावेरी एक रिवर है, काफ़ी फेमस रिवर है, तो ये तंजावुर सिटी से गुजरती है और काफ़ी जो है ब्यूटीफुल टाउन है तंजावुर, काफ़ी अच्छा खासा मतलब यहाँ का व्यू है, ब्यूटीफुल टाउन है। तो वहाँ पे जो घंटियाँ बजती है, वहाँ के टेम्पल्स में जो घंटियाँ बजती है, टेंपल का नाम है राजा राजेश्वरा टेंपल, जो बनाया गया था एक किंग के द्वारा, राजा राजा चोला, ये चोला डायनेस्टी के एक किंग के द्वारा बनाया गया था। तो जब कहते हैं कि इस टेंपल का जो बेल बजता है, घंटियाँ बजती है, तो मतलब काफ़ी अच्छा प्रतीत होता है, काफ़ी लोगों को अच्छा लगता है। और ये जो है इतने अच्छे तरह के, अच्छे तरह से मतलब आर्किटेक्ट किया गया था ये राजा, राजा के द्वारा, इतना अच्छे से इस मंदिर को बनाया गया था, इसका जो है आर्किटेक्चर इतना बढ़िया ढंग से किया गया था कि लोग प्रशंसा करते नहीं थकते थे। देखिए ये जो सिटी बनाया गया था वो तो राजा, राजा चोला ने बनाया था, मतलब कि उन्होंने बनवाया था, लेकिन जो आर्किटेक्चर ने जो बनाया था, मतलब जिन्होंने इसका डिज़ाइन बनाया था, जिन्होंने इसकी जो नक्काशी की थी इस टेंपल की, उनका नाम क्या था, देखिए काफ़ी जो है बड़ा नाम है, कुन राजा मलन राजा राजा पेरुनतच्चन, ये इनका नाम है। तो इन्होंने क्या किया था, उस मंदिर का डिजाइन किया था और उनकी जो है कारीगरी की थी। तो और इनका नाम हमें इसलिए पता चलता है क्योंकि टेंपल वॉल में, मंदिर के दीवार में इनका नाम जो है लिखा हुआ है, कार्व किया हुआ है। और इस मंदिर में एक बहुत बड़ा जो है शिवलिंग भी स्थित है इस मंदिर में। देखिए इस मंदिर के अलावा भी और भी जगह बनाए गए, जैसे कि मंडपास बनाए गए, पवेलियंस बनाए गए, जहाँ पे क्या होता था, जहाँ पे किंग का कोर्ट है, मतलब किंग जो है राजा अपना दरबार रखते थे वहाँ पे। तो यहाँ पे राजा जो है फैसला सुनाते थे, अपना डिसीजन लेते थे, अपना लॉ एंड ऑर्डर यहाँ पे जो है पास करते थे इस जगह पे, मंडपास में या फिर पवेलियंस में, जहाँ पे किंग का कोर्ट होल्ड होता है। और यहाँ पे और भी जगह बनाए जाते थे, जैसे कि बैरक्स फॉर द आर्मी. देखिए बैरक्स फॉर द आर्मी कहते हैं अब बिल्डिंग्स जिसमें आर्मी रहते हैं। अभी जैसे क्वार्टर बनाए जाते हैं, कोई भी सरकारी नौकरी वाले को या फिर आर्मी के लिए क्वार्टर देते हैं, वहाँ पे वो लोग रहते हैं आर्मी, तो उसके लिए बनाया जाता था बैरक्स फॉर द आर्मी उस समय में। अब देखिए ये जो टाउन था तंजावुर, ये जो टाउन था ये काफ़ी अच्छा खासा मार्केट था। यहाँ पे ग्रेन्स, स्पाइसेस, क्लोथ्स, ज्वेलरी, ये सब चीज़ों का जो है सेल अच्छा खासा होता था। यहाँ पे वाटर सप्लाई के लिए जो है कुएँ, टैंक्स बनाए जाते थे, कुएँ बनाए जाते थे, वेल्स बनाए जाते थे अच्छा खासा। तो यहाँ पे पानी का भी सप्लाई था। देखिए एक जो है सलिया, सलिया वेवर ऑफ तंजावुर, तो सलिया वेवर ऑफ तंजावुर ये क्या चीज़ है? देखिए ये जो सलिया वेवर है ये एक वेवर का नाम है, एक बुनकर का नाम है, जो कि तंजावुर के मतलब आसपास के एक सिटी है, एक टाउन है उरईपुर, तो वहाँ से ये बिलोंग करते हैं। और वहाँ पे ये बनाते हैं कपड़े। वहाँ पे कपड़े के मतलब जो है कॉटन के कपड़े या फिर बहुत सारे तरह के जो कपड़े हैं उनसे बहुत सारी चीज़ें बनाते थे। ज़्यादातर वो फ्लैग्स बनाते थे जो कि मंदिरों में त्योहारों में उनको लगाया जाता था। उन फ्लैग्स को मंदिरों में त्योहारों के समय में लगाया जाता था। जो कि अगर किंग्स के लिए बात करें तो किंग के लिए वो लोग कॉटन के अच्छे खासे मतलब अच्छे क्वालिटी के कॉटन के कपड़े से किंग का जो है जो भी सामान बनाया जाता था। और वहीं अगर लोगों की बात की जाए तो थोड़ा सा मोटा मोटा कपड़ा होता था, मतलब क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं होता था, वो लोगों के लिए, आम लोगों के लिए बनाया जाता था। और थोड़ा क्वालिटी अच्छा होता था, राजा के लिए थोड़ा अच्छा ही क्वालिटी बनाया जाता था। और वहाँ पे और वहाँ से कुछ दूरी पर मतलब कि उस जगह से कुछ दूरी पर एक और जगह था, एक और प्लेस है जिसका नाम है स्वामी मलई। स्वामी मलई एक जगह का नाम है। तो वहाँ पे बहुत अच्छे स्कल्पचर बनाए जाते थे, मूर्तियाँ बनाई जाती थी, ब्रोंज के काफ़ी सारे देवी देवताओं की मूर्तियाँ बनाई जाती थी। और वहाँ पे मेटल लैंप्स यानी कि दिया कह सकते हैं, तो दिया बनाए जाते थे। तो ये सब, ये आप देख रहे हैं, ये एक टाउन जो है, ये एक टेंपल टाउन है बेसिकली। तो टेंपल टाउन के वजह से यहाँ पे आबादी बढ़ रही है, लोग यहाँ पे आके रह रहे हैं। और ये जो कारीगरी लोग कर रहे हैं ये सब टेंपल के लिए ही हो रहा है। ये जो क्लोथ्स बना रहे हैं, फ्लैग बना, झंडों के लिए बना रहे हैं जो कि मंदिरों में लग रहे हैं। और मूर्तियाँ बनाई जा रही है, लैम्प्स बनाए जा रहे हैं, दिया बनाई जा रही है, तो ये सारे जो है मंदिरों के लिए ही है बेसिकली। तो ये एक टेंपल टाउन ही है, मतलब एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर जो है ये टेंपल टाउन को ही एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर बना दिया गया है। एक टेंपल टाउन है, वहीं पे लोग जो है किंग रहते हैं, उसी में जो है ऐसे जगह बनाए गए हैं जहाँ पे फैसला लिया जाता है, किंग का कोर्ट होता है। वहीं पे आर्मी के लिए जो है बैरक्स भी बनाए गए हैं। वहीं पे वहाँ के आसपास के इलाकों में जो है अच्छे खासे मूर्तियाँ बनाई जाती है, वहाँ पे स्पाइसेस, क्लोथ, ज्वेलरी इन सब का सेल भी अच्छा खासा हो जाता है। तो ये एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर बन चुका था उस समय में तंजावुर। उसके बाद हम अब देखेंगे हमारा अगला टॉपिक क्या है। देखिए अगला टॉपिक है temple towns and pilgrimage centre. अब टेंपल टाउन और पिलग्रिमेज सेंटर क्या है, ये चीज़ें हम अभी डिस्कस करेंगे आगे, देखते हैं क्या चीज़ें हैं ये। देखिए अभी हमने देखा कि तंजावुर था, तंजावुर जो सिटी है वो एक काफ़ी अच्छा खासा एग्जाम्पल है टेंपल टाउन का, यानी कि एक मंदिर टेंपल टाउन बन गया था वो। तो देखिए टेंपल टाउन जो रिप्रेजेंट करता है ये अपने में एक बहुत जो है इम्पोर्टेंट पैटर्न रिप्रेजेंट करता है कि अर्बनाइजेशन का, यानी कि यहाँ बहुत अच्छा अर्बनाइजेशन हो रहा है, यहाँ पे लोग आके बस रहे हैं, एक अच्छा घनी आबादी वाला जो है शहर बनाया जा रहा है, बन रहा है अपने से। तो ये जो टेंपल TOWNS बन रहे हैं ये काफ़ी बार क्या हो जाता था, इकोनॉमी और सोसाइटी जो है उनका सेंटर, सेंटर पार्ट बन जाता था, यानी कि रूलर जो है यहीं पे रहते थे, रूलर यहाँ पे टेंपल बनाते थे। क्यों बनाते थे टेंपल? देखिए टेंपल बनाए जाते थे ताकि रूलर जो है अपने देवी देवताओं की भक्ति करे और उनके लोगों को भी भक्ति करने दे, तो इसलिए यहाँ पे बनाया जाता था। और यहाँ पे जो है टेम्पल्स बनाए जाते थे, वो राजा क्या होता था, राजा काफ़ी बार ज़मीन दे देते थे टेम्पल्स के लिए कि हाँ ये ज़मीन टेंपल मंदिरों के लिए बनाए जाएँगे। और काफ़ी बार इनमें जो है मनी भी देते थे राजा, मनी डोनेट्स करते थे इन टेम्पल्स में, ताकि काफ़ी रिचुअल्स यानी कि बहुत सारे रीति रिवाज इसमें परफॉर्म की जाए। और राजा इनमें क्या करते थे, पिलग्रिम्स, पिलग्रिम्स का मतलब होता है तीर्थ यात्री, जो भी यहाँ पे तीर्थ यात्री आते थे इन मंदिरों में ठहरते थे, अपनी जो है भक्ति करते थे, तो उनको जो है खाना खिलाया जाता था। और जो है प्रीस्ट यहाँ पे रहते थे, पुजारी पंडित यहाँ पे रहते थे, तो उनका भी रहने का यहाँ व्यवस्था था और उनको भी अच्छा मतलब खाने पीने का यहाँ पे सारी व्यवस्था थी। और यहाँ पे जो है फेस्टिवल्स भी सेलिब्रेट किए जाते थे, अलग-अलग तरह के जो है अपने रीति रिवाज यहाँ पे सेलिब्रेट किए जाते थे। और भी जो पिलग्रिम्स, बहुत सारे ऐसे पिलग्रिम्स थे जो दूर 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 से आते थे, दूर दराज से आते थे दर्शन के लिए, मंदिरों के दर्शन के लिए, तो वो लोग भी काफ़ी बार डोनेशंस देते थे मंदिरों में, कुछ भेंट दे दिए, कुछ सिक्के दे दिए, कुछ जो है अनाज दे दिए, तो इस तरह से डोनेशन देते थे और मंदिरों का जो है चलता था। और इस तरह से ये एक अर्बनाइजेशन शुरू होने लगा टेंपल टाउन में।
देखिए यहाँ पे एक चीज़ दिया गया है, bronze bell metal and the lost lost wax technique technique. ये जो काफ़ी अच्छा टेक्निक था उस समय में चोला डायनेस्टी के रूलर ने बनाया था, मतलब अपने जो है अपने समय में काफ़ी जो है अच्छा मतलब ये टेक्निक बनाया था और काफ़ी डेवलप टेक्निक था, मतलब उस समय में ये बनाना कोई छोटी बात नहीं थी। देखिए ये जो ब्रॉन्ज का जो इस्तेमाल करते थे उस समय में, ब्रॉन्ज बेसिकली एक जो है एलॉय है। एलॉय मतलब कि दो तीन मेटल से मिलके बना है। ये ब्रॉन्ज जो बना है वो कॉपर और टीन दो मेटल से मिलके बना है, इनके दोनों के मिश्रण से जो है ब्रॉन्ज बनता है। और आ, मतलब जो जितने भी मंदिरों में घंटियाँ बनाई जाती थी, बेल्स बनाई जाती थी, उनमें जो है ब्रॉन्ज का ही इस्तेमाल किया जाता था। और चूँकि ब्रॉन्ज का साउंड काफ़ी अच्छा होता था तो जितने भी मंदिरों में घंटियाँ होती थी वो ब्रॉन्ज के ही बनाए जाते थे। अब देखते हैं ये ब्रॉन्ज स्ट्रक्चर। देखिए ब्रॉन्ज स्टेच्यूज जो बनाए जाते थे वो बनाए जाते थे लॉस्ट वैक्स टेक्निक से, यानी कि चोला डायनेसिटी में जितने भी ब्रॉन्ज स्टेच्यूज बनाए गए वो लॉस्ट वैक्स टेक्निक से बनाए गए। ये क्या चीज़ है देखिए, सबसे पहले तो क्या होता है, इमेज बनाया जाता है मोम का, यानी कि वैक्स से जो है सबसे पहले इमेज बनाया जाता है। यानी कि कोई भी देवी देवता की या फिर कोई भी तरह की इमेज वो लोग बनाते थे, सबसे पहले उसको मोम का बना दिए गए इमेज को। उसके बाद क्या करते थे, उसके ऊपर गीली मिट्टी से लेप लगा देते थे। उस आ, मोम के ऊपर गीली मिट्टी से उसके ऊपर लोप लेप लगा दिए मिट्टी का। उसके बाद उसको हीट करते थे, हीट करते थे ताकि जो है मिट्टी सूख जाए, उसके ऊपर अच्छे से लग जाए। और उस मिट्टी में जो है थोड़े से छोटे-छोटे होल कर दिए जाते थे उस मिट्टी में। अब क्या होता था देखिए, जो है मोल्टन वैक्स, यानी कि जब गर्म किए गए, ये गर्म क्यों करते थे, सबसे पहले तो वैक्स से बनाए, उसके बाद उस पर जो है मिट्टी का लेप लगा दिए। मिट्टी का लेप लगाने के बाद उसको हीट करते थे क्योंकि मिट्टी टाइट हो जाता था और वैक्स पिघल जाता था, यानी कि मिट्टी उसी तरह से रह गया और जो है मोम वो पिघल के निकल गया होल से, क्योंकि मिट्टी में कुछ होल बनाए जाते थे, उससे जो है मोम निकल गया पिघल के। अब जो मोम निकल गया तो वो स्पेस बच गया, तो उस स्पेस में, उस होल में जो क्या किया, मेटल का मोल्टन मेटल, यानी कि मेटल को गला करके बहुत ज़्यादा हीट करके मेटल को गला दिया जाता था और उस होल में भर दिया जाता था जो होल बना हुआ था। और जब फिर इस, जब ये ठंडा रहने के लिए इसको छोड़ दिया जाता था, मेटल जब ठंडा हो जाता था, चूँकि गला हुआ मेटल है, काफ़ी हॉट है, तो ये जब कूल हो जाता था तो ये सॉलिड स्टेट में बन जाता था, यानी कि एक सॉलिड शेप बन जाता था। बाद में इसको जो है अच्छे से जो भी गंदा है उसको निकाल कर फिर इसको क्लीन किया जाता था और पॉलिश करते थे ताकि इस तरह से अच्छा शेप बने। तो ये काफ़ी अच्छा टेक्निक टेक्निक था उस समय में। सबसे पहले मोम का बनाए, फिर मिट्टी डाले, फिर इसको गर्म किए, फिर मोम पिघल गया, फिर उसके ऊपर जो है मेटल, मोल्टेन मेटल दिया गया। उसके बाद फिर अच्छे से मोल्टेन मेटल को जो है ठंडा करने के बाद ये सॉलिड शेप में बन गया, फिर इसको पॉलिश वॉलिश करके अच्छा शेप दिया गया। तो ये काफ़ी अच्छा टेक्निक उस समय में उस राजा ने, चोला के राजाओं ने अपनाया था।
देखिए, जो टेंपल अथॉरिटीज़ होते थे, यानी कि जो लोग टेम्पल्स बनाते थे, चाहे वो राजा हो या फिर बड़े-बड़े TRADERS हो, बड़े-बड़े जो है मर्चेंट्स हो, तो वो लोग क्या करते थे, वो लोग धीरे-धीरे जो है मंदिरों के आसपास में सेटल होने लगे। वो लोग अपना ट्रेड और बैंकिंग यानी कि कामकाज यहीं पे वो लोग शुरू करने लगे। जैसे कि प्रीस्ट होते थे, वर्कर्स, आर्टिशियन, TRADERS, तो इन सबको यहाँ मंदिरों की वजह से ही काम मिलने लगा इन सिटीज़ में, और वो लोग यहीं पे जो है सेटल होने लगे। अपने जो है ज़रूरत के हिसाब से वो लोग यहीं पे सेटल होने लगे। और काफ़ी सारे पिलग्रिम्स भी ऐसे थे जो कि दूर दराज से आते थे मंदिरों के दर्शन के लिए, वो लोग भी यहाँ पे सेटल होने लगे। तो इस तरह से धीरे धीरे जो है ये टेंपल टाउन बनने लगा, एक जो है बड़ा टेंपल टाउन, मतलब काफ़ी अच्छा घनी आबादी वाला ये शहर बनने लगा। तो इसका अगर हम एग्जाम्पल्स देखें कि कहाँ कहाँ ये टेम्पल्स टाउन है, तो इसका देख सकते हैं भिल्ला स्वामीन एक टाउन है जो कि अभी भिलासा और विदिशा दो जगह बन गया है, ये मध्य प्रदेश में है। उसके बाद सोमनाथ जो है टेंपल है वो गुजरात में है। और भी बहुत सारे टेंपल बनाए गए, जैसे कि कंचीपुरम में बनाए गए, मदुरई में बनाए गए जो कि तमिलनाडु में है, फिर तिरुपति में बनाए गए जो कि आंध्र प्रदेश में है। तो इन सब जगहों में ये टेम्पल्स TOWNS, टेम्पल TOWNS बनाए गए थे उस समय में। देखिए, जो धीरे धीरे पिलग्रिमेज यानी कि जो तीर्थ स्थल है वो धीरे धीरे जो है टेम्पल्स TOWNS में मतलब कन्वर्ट होना शुरू हो गया, यानी कि कोई भी जगह जिनमें अच्छे मंदिरें बनाई गई तो वहाँ पे लोग दर्शन के लिए आते थे, तो पिलग्रिम्स बढ़ते थे, तो इस तरह से धीरे धीरे वहाँ पे एक टेम्पल टाउन बनना शुरू हो गया। इसका अगर हम एग्जाम्पल देखें तो वृंदावन जो कि उत्तर प्रदेश में है और तिरु तिरुवन्नामलई ये कहाँ पे तमिलनाडु में है। तो ये दो काफ़ी अच्छे एग्जाम्पल हो सकते हैं कि जो पिलग्रिम इलाके हैं वो टेम्पल टाउन बनने शुरू हो गए। और अजमेर है जो कि राजस्थान में है, अजमेर एक जगह राजस्थान में है जो कि कैपिटल था किसका, चौहान किंग्स का कैपिटल था ये ट्वेल्थ सेंचुरी में अजमेर। और बाद में ये क्या हो गया, ये सूबा हेडक्वार्टर बन गया मुगल के अंडर्स में। पहले तो ये अजमेर जो देखिए, अजमेर पहले राज अजमेर जो राजस्थान में है वो पहले चौहान किंग का कैपिटल था ट्वेल्थ सेंचुरी में। फिर जब मुगल्स आए तो उनका सूबा हेडक्वार्टर हो गया, यानी कि वहाँ का सूबेदारों के लिए एक तरह का हेडक्वार्टर हो गया मुगल का वहाँ पे। तो ये एक काफ़ी अच्छा एग्जाम्पल है अजमेर, जो कि एक रिलीजियस मतलब को को एग्जिस्टेंस है, यानी कि यहाँ पे रिलीजियस एक टाउन बन गया। यहाँ पे चूँकि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, देखिए ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का यहाँ पे मज़ार है, यहाँ पे उनका दरगाह है अजमेर में, तो इसलिए ये जो है काफ़ी अच्छा टाउन बन गया। यहाँ पे सूफी सेंट यानी सूफी सेंट यानी कि ये एक संत थे, ये एक इस्लामिक संत थे, मुस्लिम के संत थे, जो कि ट्वेल्थ सेंचुरी में यहाँ पे उन्होंने तो यहाँ पे जो है वो सेटल यहीं पे हो गए थे, सूफी संत थे वहाँ पे, मतलब ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती जो है यहाँ पे सेटल हो गए ट्वेल्थ सेंचुरी में, और उनके दर्शन के लिए यानी कि उनसे मिलने यहाँ पे लोग आते थे, दूर दूर से आते थे उनके दर्शन के लिए, क्योंकि उनको वो एक सूफी सेंट थे, वो एक इस्लामी के अच्छे सेंट थे, मतलब साधु थे, तो उनके दर्शन के लिए लोग यहाँ पे आते थे। देखिए यहाँ पे आ, अजमेर के नियर में एक लेक है जिसका नाम है पुष्कर, तो वहाँ से भी लोग जो है बहुत बार आते थे दर्शन के लिए, शुरू से ही आते थे इस जगह में, अजमेर में आते थे। तो ये काफ़ी धीरे धीरे जो है अजमेर एक धार्मिक स्थल हो गया, एक इस तरह से टेंपल टाउन कह सकते हैं। तो यहाँ पे ये भी एक रिलीजियस सेंटर है अजमेर भी। आज भी अगर आप देखें तो काफ़ी अच्छा रिलीजियस सेंटर है वहाँ पे, मोइनुद्दीन ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के नाम से वो जाना जाता है वो जगह। तो ये हमारा इस चैप्टर का पार्ट वन कंप्लीट हो गया। देखते हैं कितने पार्ट में चैप्टर कंप्लीट होता है।